नमस्कार दोस्तों, आज की क्लास में हम subject code B H D A E one eight two के question paper की चर्चा करेंगे। question paper होगा दिसंबर 2022 का। टोटल जो क्वेश्चन आपको करने होंगे, पाँच क्वेश्चन करने होंगे, दस दस नंबर का एक क्वेश्चन होगा, मैक्सिमम मार्क्स होंगे फिफ्टी और टाइम होगा दो घंटे। जैसा कि पहला क्वेश्चन है, भाषा के स्वरूप और उसकी प्रकृति का परिचय दीजिए। तो चैप्टर नंबर वन ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वहाँ से ना हमेशा एक ना एक क्वेश्चन आता ही है और ये क्वेश्चन है चैप्टर नंबर वन से ही। अगला क्वेश्चन है, स्वर और व्यंजन वर्णों की चर्चा करिए और उनका उच्चारण कहाँ से होता है इनके बारे में भी बताइए। तो चैप्टर नंबर जब आप दूसरा पढ़ोगे ना तो दूसरे चैप्टर में आपको इसका आंसर बहुत अच्छे से मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मूल स्वर की अवधारणा के बारे में बताओ। चैप्टर नंबर थ्री से ये क्वेश्चन है। वर्णों की परिभाषा देते हुए व्यंजन वर्ण की विशेषताएं बताओ। चैप्टर नंबर फोर से ये क्वेश्चन है। संज्ञा और उसके प्रकार पर प्रकाश डालिए। तो चैप्टर नंबर सिक्स जब आप पढ़ोगे तो वहां से इस क्वेश्चन का आंसर मिलेगा। सर्वनाम को स्पष्ट कीजिए और उसके भेदों की चर्चा ही बताइए, तो ये भी आपको चैप्टर नंबर सिक्स से मिल जाएगा। इसी प्रकार से कर्ता और कर्म के बीच में संबंध बताइए और क्रिया के अन्वय का विवेचन कीजिए। चैप्टर नंबर सेवन से ये क्वेश्चन मिलेगा। मौखिक संप्रेषण को स्पष्ट कीजिए। चैप्टर नंबर नाइन से ये क्वेश्चन मिलेगा आपको। चैप्टर नंबर एट में भी इसके कुछ भाग पर चर्चा की गई है। आगे ना आपको चार ऑप्शन दिए हैं टिप्पणी करने के लिए, इसमें से कोई से दो ऑप्शन करने हैं आपको, वाचन कौशल या मिश्र वाक्य या वर्ण विचार या देवनागरी लिपि। तो देखो नौ में से आपको सिर्फ पांच ही क्वेश्चन करने हैं, चार क्वेश्चन आपको छोड़ने हैं। तो इससे पता चलता है कि अगर आप एक यूनिट भी ढंग से पढ़ लो, क्योंकि इस किताब के दो यूनिट है, टोटल नौ चैप्टर हैं, तो एक यूनिट पूरी पढ़ लो अच्छे से, पहली वाली जो है, और दूसरी यूनिट से ना कोई से भी दो चैप्टर पढ़ लो, तो लास्ट के दो तीन चैप्टर छोड़ भी दोगे ना तब भी बड़े आसानी से पेपर आपका पूरा हो जाएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल से जरूर जुड़ो ताकि आपको सही वीडियो प्रोवाइड हो सके। इसके साथ साथ चीज़ें समझ में आ रही हैं तो वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें।